नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एयरलाइन से आ रही आज की ज़रूरी खबरों में। पहली खबर की जानकारी एयर इंडिया से जान लेते हैं। एयर इंडिया और विस्तारा एयरलाइंस इन दोनों का मर्जर सक्सेसफुली हो चुका है और इसके साथ ही एयर इंडिया सप्ताह में टोटल 5600 से भी अधिक उड़ानों को ऑपरेट करने वाली है। एयर इंडिया अब 103 Domestic Route पर और इसके अलावा इकहत्तर International Route पर अपनी उड़ानों को ऑपरेट करेगी। दोस्तों, एयर इंडिया और विस्तारा के मर्जर के बाद भी इंडिगो एयरलाइंस भारत की सबसे बड़ी एयरलाइंस कंपनी है, लेकिन एयर इंडिया के फ्यूचर प्लान को देखते हुए ये बोला जा सकता है कि एयर इंडिया बहुत ही जल्दी इंडिगो से भी आगे निकलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों, एक और अपडेट के अनुसार एप्पल कंपनी कई बड़ी एयरलाइंस कंपनियों के साथ काम कर रही है, जिससे कि लॉस्ट बैगेज को आसानी से ट्रैक किया जा सकेगा। इसके लिए एप्पल कंपनी के द्वारा एयर टैग की सुविधा शुरू की जा रही है, जिसके माध्यम से अब यात्री अपने सामान को आसानी से ट्रैक कर सकते हैं। इसके लिए एप्पल कंपनी एक नए फीचर के ऊपर काम कर रही है, जिसके माध्यम से यात्री अपने सामान का लोकेशन एयरलाइंस कंपनी के साथ शेयर कर पाएंगे और एयरलाइंस कंपनी उनके लगेज को आसानी से ट्रैक करके यात्री को दे पाएगी। इसके अलावा दोस्तों, अगली खबर हैदराबाद एयरपोर्ट से जुड़ी हुई है। आपको बताना चाहेंगे कि Cathay Pacific Airlines कंपनी के द्वारा हैदराबाद एयरपोर्ट से हांगकांग के लिए डायरेक्ट उड़ानों की शुरुआत की जा रही है। इन उड़ानों को 30 मार्च 2025 से चालू किया जा रहा है और इसकी बुकिंग भी अभी से चालू हो चुकी है। जो लोग भी हांगकांग के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं वो इन फ्लाइटों की बुकिंग अभी से कर सकते हैं। शुरुआत में Cathay Pacific इन उड़ानों को सप्ताह में तीन दिन ऑपरेट करेगी और आगे चलकर इसको सप्ताह में पाँच दिन तक कर देगी। तो दोस्तों, ये थी इस वक्त की एयरलाइन से जुड़ी लेटेस्ट ज़रूरी खबरें, जिसकी जानकारी आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से मिली है।